नमस्कार, आप देख रहे हैं Uttar Pradesh Times में आपके साथ दिति शर्मा। बदलाव की यात्रा में बदलते उत्तर प्रदेश में पिछले 24 घंटे में क्या कुछ हुआ, आइए देखते हैं। योगी सरकार 30,000 युवाओं को देगी सूर्य मित्र की ट्रेनिंग। उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य के प्रत्येक घर की छत पर सौर पैनल स्थापित करने के महत्वाकांक्षी लक्ष्य को साकार करने के लिए एक नई घोषणा की है। इस योजना के तहत तीस हजार युवाओं को सूर्य मित्र के रूप में प्रशिक्षित किया जाएगा। यह कदम केंद्र सरकार द्वारा पिछले वर्ष फरवरी में शुरू की गई प्रधानमंत्री सूर्य घर योजना के अनुरूप है, जिसका उद्देश्य देश भर में एक करोड़ घरों की छतों पर सौर पैनल लगाना है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश सरकार ने इस दिशा में उल्लेखनीय प्रगति की है, जिसके फलस्वरूप राज्य में अब तक 25 लाख से अधिक सौर पैनल स्थापित किए जा चुके हैं। यह पहल न केवल स्वच्छ ऊर्जा को बढ़ावा देगी, बल्कि युवाओं के लिए भी रोजगार के अवसर भी सृजित करेगी। कानपुर के 28 रूटों पर दौड़ेगी नई 42 सीटर बसें, शहर की यात्रा होगी आसान। उत्तर प्रदेश में बढ़ती जनसंख्या का असर परिवहन पर भी पड़ा है। पांच साल में बसों में यात्री लोड में दो गुना बढ़ोतरी हुई है। इसी को देखते हुए संभागीय परिवहन अफसर ने शहर में सिटी बसें चलाने का फैसला लिया है। शहर में अब 42 सीटर बसें शुरू की जाएंगी, जिससे यात्रियों को बसों के लिए इंतजार नहीं करना पड़ेगा और वे समय पर अपने गंतव्य पर पहुंच सकेंगे। शहर में 28 रूटों पर 100 से 125 मिनी बसें दौड़ रही हैं। शहर में चलने वाली मिनी सिटी बसों की क्षमता 18, 22, 26 और 28 सीटर है। इन बसों को रिप्लेस कर उनके स्थान पर या फिर नए 42 सीटर बसों को परमिट देने का प्रस्ताव बना है। वंदे भारत एक्सप्रेस का ठहराव अब अलीगढ़ स्टेशन पर ही होगा। अयोध्या जाने के लिए 16 अगस्त से कर सकेंगे यात्रा। अब अलीगढ़ में भी वंदे भारत एक्सप्रेस का ठहराव होगा। 16 अगस्त को अलीगढ़ स्टेशन पर पहली बार वंदे भारत एक्सप्रेस रुकेगी। अलीगढ़वासी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन के ठहराव की मांग कर रहे थे। दिल्ली और अयोध्या के बीच चलने वाली वंदे भारत आनंद विहार स्टेशन से चलकर अलीगढ़ पहुंचेगी। रेलवे में निकली एक पदों पर भर्ती। रेलवे भर्ती बोर्ड ने पैरामेडिकल कैटेगरी में विभिन्न पदों पर भर्तियां निकाली हैं, जिसमें नर्सिंग अधीक्षक से लेकर आहार विशेषज्ञ और लैब असिस्टेंट जैसे पद शामिल है। आवेदन की प्रक्रिया 17 अगस्त से शुरू होगी और आवेदन करने की आखिरी तारीख 16 सितंबर निर्धारित की गई है। योग्य और इच्छुक उम्मीदवार रेलवे भर्ती बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। देश भर में होगी बैंक पीओ की भर्ती। बैंकिंग कार्मिक चयन संस्थान यानी आईबीपीएस देश भर के कई बैंकों में पीओ यानी प्रोबेशनरी ऑफिसर की भर्ती कर रहा है। उम्मीदवार आईबीपीएस की आधिकारिक वेबसाइट ibps.in इन पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की आखिरी डेट 21 अगस्त 2024 है। आईबीपीएस कुल 4,455 पदों पर प्रोबेशनरी ऑफिसर्स की भर्ती करेगा। इस नौकरी के लिए उम्मीदवार के पास स्नातक की डिग्री होनी चाहिए और उसकी उम्र 20 से 30 साल के बीच होनी चाहिए। ओबीसी और सामान्य कैटेगरी के उम्मीदवारों के लिए आवेदन शुल्क आठ सौ पचास रुपए है, जबकि एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी उम्मीदवारों के लिए यह शुल्क एक सौ पिचहत्तर रुपए है। फिलहाल आज के बुलेटिन में इतना ही। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए उत्तर प्रदेश टाइम्स। धन्यवाद।
हम हैं देश के दिल उत्तर प्रदेश की धड़कन, उत्तर प्रदेश टाइम्स।